संगम नगरी prayagraj में शुक्रवार को राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह उमेश पाल की हत्या कर दी गई। बता दें, पुलिस इस वारदात को अंजाम देने वाले हमलावरों की तलाश कर रही है और वहीं मामले में अब बड़ा और सनसनीखेज खुलासा हुआ है। बता दें, हत्याकांड में BJP अल्पसंख्यक मोर्चा के महानगर अध्यक्ष राहिल हसन के भाई गुलाम हसन का नाम सामने आया है। उसे नामजद भी किया गया है। हत्याकांड में गुलाम हसन का नाम सामने आने के बाद BJP जिला अध्यक्ष गणेश केसरवानी ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताया कि गुलाम को पार्टी से हटाया जा चुका है। हालांकि इस संबंध में अभी कोई लेटर जारी नहीं किया गया है। बता दें कि उमेश पाल और उनके गनर संदीप निषाद की हत्या महज चवालीस सेकंड के भीतर कर दी गई। बेखौफ बदमाशों में से एक बदमाश उमेश का पास की दुकान में इंतजार कर रहा था। उमेश की गाड़ी से उतरते ही शूटर्स ने फायरिंग कर दी थी। सुरक्षा गार्ड संदीप निषाद ढाल बने तो उनको भी गोली मार दी गई। घटनास्थल से ही मिले सीसीटीवी फुटेज के अनुसार गोली लगने के बाद उमेश पाल घर की तरफ भागे, लेकिन बदमाशों ने पीछा करते हुए तंग गली में घुसकर फायरिंग और बमबारी की। वहीं गोली लगने से कार के पास गिर पड़े। गनर संदीप निषाद भी गली की ओर भागे, जिनको निशाना बनाते हुए बदमाशों ने गली में बम मार दिया। फिर घायल अवस्था में संदीप उमेश के घर के बाहर गिर पड़े। बता दें, उमेश पाल की भतीजी ने बताया कि गोली लगने के बाद चाचा को बदमाश दौड़ाकर गोली मारते रहे। यह सब हमारी आंखों के सामने हुआ और हम चाचा को नहीं बचा पाए। उमेश पाल ने हाल ही में BJP ज्वाइन की थी। उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya से लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री एसपी बघेल, सिद्धार्थनाथ सिंह से नजदीक संबंध थे। बता दें, उमेश पाल की हत्या के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। अब परिवार की शिकायत है कि जो नेता उमेश पाल से मिलने के लिए रोज आते थे वो दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। हालांकि स्थानीय विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह रविवार को सांत्वना देने पहुंचे थे। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।